Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, क्लास 6 Civics का चैप्टर। चैप्टर है Urban Administration. इस चैप्टर को हम पढ़ेंगे, समझेंगे, बहुत मजेदार चैप्टर है। पहला वीडियो लेक्चर जो होता है एक इंट्रोडक्टरी वीडियो लेक्चर होता है, जिसमें मैं आपको चैप्टर की थीम समझाता हूं कि चैप्टर किस बारे में है और हम चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। तो देखिए और समझिए। अभी हमने पिछला चैप्टर जो कंप्लीट किया है, लास्ट वीडियो में आपने पिछला चैप्टर जो पढ़ के आए हो, वो पिछला चैप्टर क्या था? वो था रूरल एडमिनिस्ट्रेशन। और यह वाला जो चैप्टर ये कौन सा है? यह चैप्टर है Urban Administration. अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, रूरल और अर्बन दोनों में डिफरेंस कौन बताएगा मुझे? सोचो, खुद सोचो, ठीक है। तो रूरल में मैंने आपको बताया था गांव की बात करते हैं हम, और Urban Administration मतलब अब हम शहर की बात कर रहे हैं। अर्बन मतलब क्या हो गया? शहर की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पे सेम जैसा हमने रूरल एडमिनिस्ट्रेशन में देखा था कि गांव में किस तरह से प्रशासन चलता है, गांव में कौन क्या काम करवाता है, गांव में किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है चीजों को लेकर, वो सारा सब कुछ हमने पिछले चैप्टर में डिस्कस किया था। इस पूरे चैप्टर में हम शहर में कैसे चीजें होती है, शहर में कौन किस चीज के लिए जिम्मेदार होता है, वो सारा सब कुछ पढ़ने वाले हैं। ठीक पिछले ही चैप्टर की तरह क्या है, इस चैप्टर में भी आपको कहानी मिलेगी। कहानी किसकी मिलेगी? जैसे पिछले चैप्टर में तो आपने देखा लड़ाई हो रही थी, किसकी? मोहन और रघु की, ठीक है। लेकिन इस चैप्टर में आप क्या देखोगे, इस चैप्टर में बच्चों के थ्रू आप सीखोगे। आप ही के जैसे बच्चे हैं जो लोग क्रिकेट मैच खेल रहे हैं, ठीक है, और उनकी कहानी के थ्रू आपको चीजें समझ में आएगी कि अच्छा ऐसे ऐसे चीजें चल रही हैं। तो बड़ा मजेदार चैप्टर है ये, ठीक। उसके पहले मैं आपको थोड़े से इंसाइट्स देता हूं चैप्टर के। जैसे अगर हम बात करते हैं रूरल एडमिनिस्ट्रेशन, तो चलो गांव तो छोटा होता है तो आसानी से आप क्या कर सकते हो, वहां पे सारे इश्यूज को, लॉ एंड ऑर्डर को संभाल सकते हो। लेकिन अगर बात होती है शहर की, city is much bigger than a village, ठीक है। एक शहर के मतलब एक गांव के अपेक्षा में एक शहर कितना बड़ा होता है, ठीक है। आ, हो सकता है कि जितनी पॉपुलेशन एक शहर में रह रही हो उतनी 10, 20, 50 गांव में रहती हो। बड़े बड़े शहर है जैसे दिल्ली है, मुंबई है, तो यहां इतनी पॉपुलेशन है कि पूरे के पूरे जिले के अंदर नहीं होती, पूरे के पूरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर इतनी पॉपुलेशन नहीं होती है, ठीक है। एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर कितने ही गांव होंगे और कितने सारे गांवों के अंदर जितनी पॉपुलेशन नहीं होगी उतनी एक सिटी में होती है। अब सिटी में एडमिनिस्ट्रेशन कितना मुश्किल होता होगा सोचो जरा। और सिटी में कितनी सारी चीजें हैं, यहाँ ट्रांसपोर्टेशन है, यहाँ पे आपको ब्यूटिफिकेशन भी देखना है, सिटी सुंदर लगे, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारे क्राइम्स हो रहे हैं उन्हें भी संभालना है, तरह तरह की समस्याएं हैं। तो बहुत सारे सवाल उठे मन में, बोलो हाँ। अब सवाल सवाल क्या होंगे कि एडमिनिस्ट्रेशन कैसे होता है, ठीक है। Do you know how decisions are made? हमने देख लिया, चलो गांव में तो क्या हो रहा है कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो होता है वो हेड होता है, तहसीलदार होते हैं, पटवारी होते हैं, ये लोग डिसीजन ले लेते हैं, पंच सरपंच होते हैं। शहर में कैसे काम होता होगा सोचो जरा, ठीक है। तो How the planning is done, planning कैसे की जाती होगी। अब शहर में आप देख रहे हैं कि कहीं रोड बन रहा है, शहर में आप देख रहे हैं कहीं पार्क बन रहा है, शहर में आप देख रहे हैं तो कहीं पे क्या हो रहा है, सफाई चल रही है। तो ये डिसीजन कौन लेता है, प्लानिंग कैसे की जाती है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तरह तरह के सवाल आते हैं, बहुत सारे सवाल आते हैं, ठीक है। Who are the people who do all the work, लोग कौन होंगे काम करने वाले। तो कितने सारे सवाल हैं, है सवाल, सारे सवालों का जवाब मिलेगा हमें कहां, एक कहानी में, ठीक है। तो एक कहानी मैं आपको सुनाऊंगा, फिर से हाथ फोल्ड कर लो बढ़िया और कहानी सुनो अच्छे से। तो ये कहानी जैसे पिछले चैप्टर में पढ़ा था ना, ठीक उसी तरह से मैं आपको अलग-अलग पार्ट्स में बताते चलूंगा और वहां पे हम कुछ ना कुछ सीखते जाएंगे। तो पहले बैकग्राउंड समझ लो, कहानी का बैकग्राउंड क्या है। बैकग्राउंड ऐसा है कि माला, शंकर, जहांगीर, ठीक है, और रेहाना, तो ये चारों दोस्त हैं, ठीक है। आपके भी ऐसे फ्रेंड होते हैं, तो आप सब एक ही कॉलोनी में रहते हैं और ये सभी लोग क्या कर रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है कि शंकर ने बॉल डाली, शंकर ने बॉल डाली और बैटिंग कौन कर रहा था, तो बैटिंग कर रही थी रेहाना, ठीक है। अब क्या होता है, तो शंकर ने पिछला ओवर तो अच्छे से डाल दिया था, चलो मैं आपको कमेंट्री करके बताता हूं। तो शानदार गेंदबाजी रही शंकर की पिछले ओवर में, लेकिन वो कोई भी विकेट नहीं ले पाए, ठीक है। फिर अब क्या है, जो फ्रस्ट्रेटेड बैट्समैन है, बैट्समैन है उनका कौन, रेहाना। तो रेहाना सोच रही है कि अब आने दो जरा बॉल को, अब मैं मारूंगी सिक्स। तो उस बीच में क्या होता है कि एक बॉल जैसे ही डालता है कौन, शंकर। तो शंकर के द्वारा जब बॉलिंग की जाती है तो उस बॉल को, शॉर्ट पिच बॉल थी, बाउंस होके आई और रेहाना ने जोर से शॉट मारा, ठीक है, जोर से शॉट मारा तो बॉल हवा में कहां चले जाती है, इतनी जोर से मारा कि स्ट्रीट लाइट में लग जाती है। देखो यहाँ पे बॉल स्ट्रीट लाइट में लगी, स्ट्रीट लाइट फूटा। आप लोग खेलते हो तो आप क्या करते हो, जैसे स्ट्रीट लाइट फूट, फूटता है या फिर कुछ भी तोड़फोड़ करते हो तो सारे बच्चे गायब हो जाते हैं, छूमंतर हो जाते हैं। लेकिन ये बच्चे भी उसी तरह से क्या है, घबरा गए, भैया स्ट्रीट लाइट फोड़ दिया, लाओ दिक्कत हो गई, ठीक। तो तीनों लोग, जो बॉलर था तो बॉलर क्या बोल रहा था, बॉलर ये मतलब रेहाना ने चिंता दिखाई कि ये तो गड़बड़ हो गई है, ठीक है। अब बॉलर था, बॉलर क्या सोच रहा था कि भैया आउट है, आउट है, क्यों, क्योंकि ये रूल हमने नहीं बनाया, लेकिन ऐसे स्ट्रीट लाइट फोड़ने पे आउट रखते हैं। जैसे आप भी क्रिकेट खेलते हो तो ऐसा होता है ना कि बाजू वाले के घर में चलेगी बॉल, इसका मतलब आउट, ठीक है। तो ये क्या होती है, ट्रिक होती है। तो बाकी तीन लोग बोलते हैं कि तुम ये विकेट की चिंता छोड़ो, पहले ये सोचो हमने लाइट फोड़ दिया है, ठीक है। अब कॉलोनी वाले क्या बोलेंगे, ठीक है, कॉलोनी वाले क्या बोलेंगे। और पिछले ही हफ्ते हमने क्या किया था, पिछले हफ्ते हमने निर्मला मौसी की क्या करी थी, विंडो को तोड़ दिया था। तोड़ते हैं, क्रिकेट खेलते हैं तो आप किस किस ने बचपन में इस तरह से विंडोज लाइट्स ये तोड़े हैं बताना, मैंने तो तोड़े हैं बहुत सारे, ठीक है। तो क्या होता है कि जब ये पता चलता है बच्चों को कि हमने पिछले हफ्ते ही निर्मला मौसी की विंडो तोड़ दी थी, तो हमारी पूरी की पूरी पॉकेट मनी हमें उनकी विंडो रिपेयर करवाने में लगानी पड़ी थी, अब हमने एक और स्ट्रीट लाइट फोड़ दी है। तो बच्चे जब ये सोच ही रहे थे उसमें उतने दो मिनट में उन्हें ध्यान आता है कि ये स्ट्रीट लाइट, चलो निर्मला मौसी की जैसे विंडो फोड़ी थी, ठीक है, तो वो जो विंडो का ग्लास उन्होंने तोड़ा था वो क्या है, तो वो निर्मला मौसी का था, लेकिन स्ट्रीट लाइट किसकी है? बच्चों ने सोचा होगा रुक के कि स्ट्रीट लाइट के लिए हम किसको पैसे देंगे।
तो वो खुश हो गए कि चलो कोई किस, किसी को पैसे देना ही नहीं पड़ेंगे। लेकिन वो क्यूरियस थे, आप भी हो ना, आप भी सोच रहे होंगे कि अच्छा ये स्ट्रीट लाइट आखिर है किसकी, किस किस बच्चे को अभी समझ में आया कि यार स्ट्रीट लाइट आखिर होगी किसकी। तो उसी तरह से क्या होते हैं, बच्चे क्यूरियस थे, रेहाना का घर पास में था तो ये रेहाना के घर जाते, रेहाना की मम्मी से पूछते कि मम्मी हमने स्ट्रीट लाइट फोड़ दी। मम्मी ने बोला शाबाश बेटा, ठीक है। अब वो बच्चे क्यूरियस थे, वो पूछ रहे थे कि हम किसको पैसे देंगे इसके, ठीक है। तो रेहाना की मम्मी क्या कहती है, रेहाना की मम्मी कहती है कि आप, मुझे तो कोई ज्यादा आइडिया नहीं है, पता नहीं कैसे कैसे काम होते हैं सारे, लेकिन जो यास्मीन खाला है उनकी ही कॉलोनी में, उन्हीं की लाइन में रहती है, तो वो क्या है, वो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की एक रिटायर्ड ऑफिसर है। और रेहाना की मम्मी बताती है कि शायद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ये चीजें संभालता है सब कुछ, ठीक है। तो बच्चे दौड़े दौड़े कहाँ जाते हैं, यास्मीन खाला के यहाँ जाते हैं, ठीक है। यास्मीन खाला एक और कैरेक्टर आ गई हमारी कहानी में। अब बच्चे यास्मीन खाला को पूरी कहानी बताते हैं जैसा उन्होंने किया, ठीक है, बॉल डाली, लाइट फोड़ी, वो सारी पूरी कहानी बता देते हैं। अब जब बच्चे पूरी कहानी नरेट करते हैं तो यास्मीन खाला क्या कहती है, यास्मीन खाला पहले तो बहुत हंसती हैं, बोलती कितने मासूम बच्चे हैं। क्यों? क्योंकि बच्चे ये बोल रहे हैं कि ये लाइट किसकी है, लाइट तो फोड़ दी, अब पैसे तो देना पड़ेंगे, ईमानदार बच्चे थे, ठीक है। हम दूसरे बच्चे क्या करते हैं, अगर आप होते तो आप तो भाग जाते इधर छुप जाते, बोलते कि नहीं नहीं हमने हमने तो फोड़ी नहीं भैया, हमें तो पता ही नहीं है। तो क्या होता है कि अब बच्चे जो हैं तो यास्मीन खाला को जब बात बताते हैं, यास्मीन खाला हंसती है और वो बताती है कि कोई इंडिविजुअल की लाइट नहीं है, ठीक है, ये सारी चीजें मैनेज कौन करता है, ये म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन करती है। ये पुणे की कहानी चल रही है, ठीक है। तो पुणे एक बड़ा शहर है, बड़े शहर में क्या होता है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन होती है, और छोटे छोटे जो एरियाज रहते हैं तो वहां पे म्युनिसिपैलिटीज होती है, ठीक। तो अब क्या होता है, तो यास्मीन खाला उन्हें समझाती है कि आ, स्ट्रीट लाइट्स, साफ सफाई करना, पानी पहुंचाना, रोड बनाना, ये सारे काम कौन संभालता है शहर में, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। तो अब आ जाओ यहां पे Urban Administration. तो अर्बन एरियाज में, शहर में एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी किसके ऊपर आती है, शहर में एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी आती है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, बड़े शहरों में। छोटे शहर जो रहते हैं तो वहां पे म्युनिसिपैलिटीज रहती है, ठीक है, ये ध्यान रखना आप। तो अब बच्चों को भी, बच्चों की भी दिमाग की बत्ती जल गई है, अभी आपकी भी दिमाग की बत्ती जलेगी। देखो तो अधिकतर बच्चे जो शहर में रहते हैं, ठीक है, बड़े शहरों में रहते हैं जहां पे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, सभी अपने अपने पेरेंट्स से पूछेंगे। चलो एक और चीज क्या कि पूछना कि पापा या फिर मम्मी, हमारा जो शहर है वो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में आता है या म्युनिसिपैलिटी में आता है, पूछ के बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। अपने शहर का नाम, आपका नाम और आपका शहर जो है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के अंडर में आता है या म्युनिसिपैलिटी में आता है, ठीक है। तो जैसे अब आपको मैं बताता हूं, आपने कहां ऑब्जर्व किया होगा, आपने देखा होगा कभी रोड पे से टैंकर जाता है एक पानी का, उस पर लिखा रहता है आपके शहर का नाम, म्युनिसिपैलिटी, नगर निगम, नगर पालिका, इस तरह से लिखा रहता है, ठीक है। आपने देखा होगा कि कहीं पे एक सुंदर सा क्या लगा है, एक सुंदर सा गमला लगा है, ठीक है, एक सुंदर सा क्या रख, या फिर कह लीजिए एक सुंदर से पार्क में एक बेंच रखी है, तो वो बेंच पे लिखा रहता है कि आपके शहर के नाम के साथ में नगर निगम या नगर पालिका। ऑब्जर्व किया है? तो वो होता है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, और वही क्या करता है, पूरे शहर को संभालता है। जब Urban Administration की हम बात करते हैं तो अर्बन एरियाज में एडमिनिस्ट्रेशन इस तरह से चलता है।
आया समझ में? तो ये कहानी के थ्रू मैंने आपको क्या कर दिया है, कंसेप्ट बता दिया है कि Urban Administration कैसे चलता है। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ये जो शब्द है इसे पकड़े रखना। अब क्या होगा, अब कौन डिसीजन लेता है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में भी क्या-क्या चीजें होती हैं, कैसे होती है, वो सारा सब कुछ आप सब्सिक्वेंटली चैप्टर्स के आने वाले टॉपिक्स में समझते जाओगे। तो मैंने आपको चैप्टर की थीम बता दी है बच्चों। यहां पे क्या देखना है आपको, यहां पे ये देखना है कि क्या-क्या टॉपिक्स हम पढ़ने वाले हैं। तो ये सारे टॉपिक्स पढ़ेंगे। जैसे हम पढ़ेंगे दी, uh, वार्ड काउंसिलर, ठीक है, ward councillor, the ward councillor and administrative staff, ठीक है। तो हम इनके बारे में समझेंगे कि जैसे जो, अ, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के हम बात करते हैं तो इसमें ऑफिसर्स कौन-कौन होते हैं। रूरल एडमिनिस्ट्रेशन में जैसे आपने क्या देखा था, पुलिस ऑफिसर होते हैं, एसएचओ, स्टेशन, अ, ऑफिसर जो देखा था हमने वो, फिर उसके बाद में पटवारी के बारे में पढ़ा, तहसीलदार के बारे में पढ़ा। तो उसी तरह से म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में वार्ड काउंसिलर कौन होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ में कौन-कौन आते हैं, वार्ड काउंसिलर और एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ में क्या डिफरेंस आ जाता है, सारी चीजें समझाऊंगा, ठीक है। अ, तो इस स्पेसिफिक वीडियो में हम ये पढ़ेंगे। फिर आगे क्या देखेंगे हम, तो how does municipal corporation gets its money. अब देखो स्ट्रीट लाइट लगवाया तो ऐसा तो नहीं है कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऐसा मंत्र पढ़ती हो स्ट्रीट लाइट लग जाते हैं, वो भी काम कर रहे हैं, उन्हें भी पैसा लगता होगा। पैसा कहां से आता है? जैसे हमने देख लिया था पंचायत काम करती है तो पंचायत के पास में क्या लोकल टैक्स वगैरह लगाती है, वो पटवारी पैसे कलेक्ट करके देता है। लेकिन म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में पैसे कहां से आते होंगे, ये भी एक सवाल है। तो चलो इसे हम डिस्कस करेंगे। कम्युनिटी प्रोटेस्ट, तो इसमें फिर एक कहानी आएगी, हर चीज को कहानी से ही समझेंगे। ये जो कहानी है ना यास्मीन खाला की बच्चों की कहानी जो है, इसे ध्यान रखना है आपको। तो कम्युनिटी प्रोटेस्ट के बारे में हम पढ़ेंगे किस तरह से लोग प्रोटेस्ट करके अपना काम करवा सकते हैं शहर में, ठीक है। What has changed since Khala retired, तो इसमें एक छोटा सा टॉपिक है जिसमें आपको समझ में आएगा कि जो खाला थी वो पहले क्या थी, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में काम करती थी, उनके रिटायरमेंट के बाद में क्या-क्या चीजें बदली। तो छोटे-छोटे बॉक्स जो हैं उन्हें भी कवर कर दूंगा मैं। और लास्ट में जब पूरा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, तब हम एनसीईआरटी सोल्यूशन पढ़ने वाले हैं। मजेदार चैप्टर है, ठीक है, छोटा चैप्टर है, इंटरेस्टिंग चीजें हैं, सारा सब कुछ हम चैप्टर में सब्सिक्वेंटली समझते जाएंगे। Clear? I hope you enjoyed the video lecture. अब हम क्या करने वाले हैं, नेक्स्ट वीडियो में आगे आने वाले टॉपिक्स को पढ़ेंगे। किसी प्रकार के डाउट हैं feel free to ask in comment section. Comment section में आप अपने डाउट निश्चिंत रूप से पूछ सकते हैं। Magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से क्या है, वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में सारी चीजें अवेलेबल है, सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं, जिसे आप क्या कर सकते हो, घर बैठ के पढ़ सकते हो आराम से, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। आपको क्या करना होगा, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी Magnet Brains के बारे में बताना होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पहले टॉपिक के साथ चैप्टर के। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दी Ward councillor and administrative staff, ठीक है, W A R D ward councillor कर लेना। अब देखिए और समझिए इस चीज को क्या है ये। पिछले वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताया था, मैंने आपको बताया था कि चैप्टर किस बारे में है, चैप्टर की थीम क्या है और चैप्टर में हम कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। फाइन, अब कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, तो हमारा जो पहला टॉपिक जो हमारे सामने निकल के आता है वो क्या है, the ward councillor and administrative staff. दो शब्द हैं यहाँ पे, वार्ड काउंसिलर और एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ। वार्ड काउंसिलर कौन होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ कौन होते हैं, किस रेफरेंस में, तो रेफरेंस हमारी रहेगी Urban Administration. मतलब Urban Administration में ये लोग कौन होते हैं, इनके बारे में आपको पढ़ना है, समझना है। फाइन, देखिए क्या है, तो जैसे हमने जो कहानी देखी थी किसकी, यास्मीन खाला की, और जो बच्चे थे माला, जहांगीर, शंकर, रेहाना, सब क्रिकेट खेल रहे थे, स्ट्रीट लाइट फोड़ दी थी उन्होंने। अब जब स्ट्रीट लाइट फोड़ चुके थे वो लोग, तो वहां पे वो डरे हुए थे कि अब हम क्या करें, किसे पैसे देंगे, ये सारी चीजें। तो वो, अ, आउट ऑफ क्यूरियोसिटी किसके पास जाते हैं, वो यास्मीन खाला के पास। अब यास्मीन खाला से वो बातचीत कर रहे होते हैं। अब बातचीत करते करते बहुत सारे सवाल पूछते हैं, मैंने पिछले वीडियो में आपको बताई थी कहानी। अब आगे क्या होता देखिए, आगे की कहानी, ठीक है। तो क्यूरियोसिटी ऑफ चिल्ड्रन, बच्चे जो थे तो वो बहुत ज्यादा क्यूरियस थे, वो पूछ रहे थे कैसे होता है, क्या होता है। तो बच्चे वहां पे क्या पूछते हैं कि यास्मीन खाला आप हमें ये बताइए कि हु टेक्स द डिसीजन। बच्चों को यह भी पता था कि पहले यास्मीन खाला क्या थी, पहले यास्मीन खाला काम करती थी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में। तो बच्चे पूछते हैं कि क्या आप डिसीजन लेते हो, इतने अच्छे डिसीजन कि पार्क कहां पे बनेंगे, पार्क में कौन से, अ, फूल लगने वाले हैं, तो ये सारे डिसीजन कौन लेता है। बच्चे पूछते हैं इस तरह से कि ये सारे डिसीजंस लेने का काम कौन करता है। यास्मीन खाला ने बच्चों को क्या बताया था कि शहर में जो भी काम हो रहा है उस काम को म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कर रही है। अब बच्चों को ऐसा लगा क्या कि यास्मीन खाला भी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में काम करती थी, तो शायद म्युनिसिपल, ये सारे डिसीजंस लेने का काम भी यास्मीन खाला का ही होगा, ठीक है। तो अब यास्मीन खाला हंसते हुए क्या बोलती, नहीं नहीं मैं तो अकाउंट्स डिपार्टमेंट में थी, मतलब मैं तो अकाउंट संभालती थी कि कितना पैसा आ रहा है, कितना पैसा जा रहा है, कैसे चीजें हो रही हैं, ठीक है। That was my work and I used to handle that, Yasmin खाला ने वो बताया। और फिर यास्मीन खाला आगे क्या और एक्सप्लेन करती, आगे बताती कि देखो डिसीजन लेने का काम, ये जो सारी चीजें होती है ना, तो एक पूरा का पूरा सेटअप है, शहर में कैसे चीजें चलेगी, Urban Administration जो है उसके लिए एक पूरा का पूरा सेटअप है, एक पॉलिटिकल सिस्टम है, वो समझाता हूं मैं आपको। देखो क्या होता है, तो Yasmin Khala replies the decision like where a park और a new hospital should go are usually made by ward councillors. अब आए यहां पे हमारा पहला डाउट, उसे हम क्लियर करते हैं। वार्ड काउंसिलर्स कौन होते हैं, हेडिंग भी वही है। तो देखो मतलब जो भी शहर में डेवलपमेंट होना है, कहां पार्क जाना है, कहां हॉस्पिटल जाना है, इन सभी चीजों की डिसीजन कौन लेता है, वार्ड काउंसिलर लेता है। वार्ड काउंसिलर होता कौन है, इस चीज को समझो। तो जैसे जो आपका शहर है पूरा, जो आपकी सिटी है, तो सिटी को क्या कर दिया आपने, वार्ड्स में डिवाइड कर दिया, ठीक है। वार्ड काउंसिलर समझा रहा हूं मैं आपको, सिटी को आपने वार्ड्स में डिवाइड कर दिया। अभी आपका होमवर्क हो गया। अब ये क्या सब अपने अपने पेरेंट्स से पूछेंगे कि आपकी सिटी में कितने वार्ड हैं, आपका वार्ड नंबर क्या है। ऐसे वार्ड क्रमांक रहते हैं, वार्ड क्रमांक 4 5 6, ठीक है। वार्ड होते क्या है, तो पूरा शहर जो है तो पूरे शहर को आपने अलग-अलग एरियाज में डिवाइड कर दिया, ठीक है। जिस तरह से हमने क्या देखा था, अगर आपको ध्यान हो तो हम जब पंचायत पढ़ रहे थे तो वहां पे भी बताया था कि पूरे पंचायत एरिया को आप अलग-अलग वार्ड में डिवाइड कर देते हैं, वार्ड मेंबर्स निकल के आएंगे वहां से। तो यहां पे क्या होता है, इलेक्शन जब होते हैं तो इलेक्शन में अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी से अफिलिएटेड रहते हैं, उस कह सकते हो आप, तो लोग पार्टिसिपेट करते हैं। पार्टिसिपेट करने के बाद में क्या होता है, एक इंसान जीतता है। अब जो जीतता है वो कौन बनता है, वो बनता है वार्ड काउंसिलर, ठीक है। वार्ड काउंसिलर्स आर इलेक्टेड. तो आप शहर को वार्ड्स में डिवाइड करते हैं और हर वार्ड से एक वार्ड काउंसिलर क्या होता है, जीत के आता है। आगे समझ में, जैसे इसे क्या कहते हैं, वार्ड काउंसिलर को हम पार्षद भी कहते हैं कि हमारे मोहल्ले से या फिर हमारे वार्ड से ये है पार्षद। पार्षद शब्द तो सुना होगा आप सभी ने, ठीक है। तो ये भी पता करना चलो पेरेंट्स से कि हमारा वार्ड नंबर कौन सा है और वार्ड नंबर के साथ साथ में हमारे यहां से वार्ड पार, मतलब वार्ड काउंसिलर या फिर पार्षद कौन है हमारा, ठीक है। अपने पापा से अपनी मम्मी से ये पूछिएगा जरूर आप, क्लियर। तो इस तरह से वार्ड काउंसिलर आ गया समझ में। तो एक इलेक्टेड लीडर जो किसी एक दो तीन कॉलोनी का एक वार्ड का वो क्या होता है, एक इलेक्टेड लीडर रहता है। अब क्या होता है, तो the complicated decisions that affects the entire city are taken by a group of councillors who form committees to decide and debate issues. अब क्या होता है, तो पूरे शहर में हमने देखा बहुत सारे वार्ड्स हैं, पूरे शहर में अलग-अलग बहुत सारे वार्ड्स हैं। तो अब हर वार्ड से क्या होने वाला है, हर वार्ड से एक वार्ड काउंसिलर इलेक्ट होके आएगा। अब सारे वार्ड काउंसिलर्स का जब एक ग्रुप बन जाता है, तो जो ग्रुप बना है ना, वार्ड काउंसिलर्स का जो ग्रुप बना है, वो ग्रुप क्या कहलाता है, वो ग्रुप कहलाता है वार्ड काउंसिलर्स की कमेटी। वो वार्ड काउंसिलर्स का जो ग्रुप बनता है उसे क्या कहते हैं कि इन्होंने कमेटी बनाई, this is the committee of ward councillors. फिर वो डिसाइड करते हैं, वो इश्यूज के ऊपर डिबेट करते हैं कि हाँ क्या डिसीजन लेना है, क्या डिसीजन नहीं लेना है। फॉर एग्जाम्पल जैसे डिसीजन में हम देख लें कि कहां रोड बनना है, कहां पार्क जाना है, कहां सफाई होना है, इन सारे चीजों का ध्यान कौन रखता है, इन सारी चीजों का ध्यान रखते हैं वार्ड काउंसिलर्स। अब I hope आपको ये समझ में आया कि जो हमारा टॉपिक है दी वार्ड काउंसिलर्स, तो वार्ड काउंसिलर्स टॉपिक को आप रिलेट कर पाए हो कि सिटी जो है, सिटी को आप डिवाइड करते हो वार्ड्स में, वार्ड्स में से आप अपने इलेक्टेड लीडर को चूज करते हो, और इसी तरह से पूरे शहर में से इलेक्टेड लीडर्स आते हैं, और ये पूरे शहर से इलेक्टेड लीडर्स आते हैं, ये वार्ड काउंसिलर कहलाते हैं, और ये कमेटी बना के डिसाइड करते हैं कि कहां क्या करना है, क्या नहीं करना है। क्लियर? आगे देखिए, तो व्हाट्स नेक्स्ट, वार्ड काउंसिलर्स, ठीक है, deals with the problems within the town. अब क्या है, विद इन, विद इन द टाउन मतलब यहां पे आप ये टाउन की जगह वार्ड लिखो ज्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। अब देखो क्या है कि हमने क्या देखा, ये पूरा साफ एरिया में ड्रॉ करते हैं, ये पूरा सिटी है। अब सिटी में हमने एक वार्ड बना दिया, मान लो वार्ड नंबर 1 है ये, यहां से एक इंसान इलेक्ट हुआ, ठीक है, रामलाल नाम है इनका, चलो तो ये वार्ड काउंसलर बन गए यहाँ के। अब वार्ड काउंसलर है तो ये क्या करेंगे, he will deal with the problems within the ward. Within the ward क्या है, मान लो कहीं बिजली का तार टूट गया एक फॉर एग्जाम्पल, तो अब आप किसको ब-, जाके बोलोगे कि बिजली का तार सु-, सुधरवाओ? जैसे आप, आप बोलोगे कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का काम रहता है, ठीक है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन करेगी, लेकिन म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन तक आपकी पकड़ नहीं है, मान लो आप नहीं पहचानते हो किसी को, तो कॉलोनी वाले लोग, उस वार्ड वाले लोग क्या करेंगे, वार्ड काउंसलर के पास जाएंगे। वार्ड काउंसलर जो होगा तो वार्ड काउंसलर काम करवा के देगा। तो इस तरह से सिटी में एडमिनिस्ट्रेशन जो रूरल एडमिनि-, अर्बन, सॉरी, urban administration जो हम पढ़ रहे हैं, तो शहरों में क्या है, अलग-अलग वार्ड में अलग-अलग तरह से इंडिविजुअल क्या करता है, चीजों को संभालता है। वही चीज यहां पे आपको देखने को मिलेगी कि जो वार्ड काउंसलर होते हैं तो ये अपने लेवल पे क्या करते हैं, चीजों को संभालते हैं, देखते हैं कि यहां कुछ गड़बड़ ना हो। तो वार्ड काउंसलर्स क्या करते हैं, they deals with the problems within the ward. और वहीं पे जो काउंसलर्स कमेटी है, अब सारे जब सब अपने अपने वार्ड को संभालेंगे, मान लो, ठीक है, सब अपने अपने वार्ड को संभालेंगे, सारे वार्ड काउंसलर, सारे पार्षद जो है वो क्या करेंगे, अपने अपने वार्ड को संभालेंगे। अब जब ये सारे लोग एक साथ मिलके कोई काम करेंगे तो वो क्या उनकी कमेटी हो गई, ठीक है, मतलब पूरा सिटी उन्होंने कवर कर लिया। तो decides the work on city level. तो सिटी लेवल पे जो काउंसलर कमेटी बनती है वो तय करते हैं कि हमें क्या काम करना है, क्या काम नहीं करना है। अब देखो कुछ स्टेट्स में मेयर का प्रोविजन होता है, मतलब कहीं कहीं पे सिटीज में मेयर सिस्टम रहता है। अभी आप ये आपकी बुक में नहीं है तो आप कंफ्यूज मत होना, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि इन सारे वार्ड काउंसलर्स के ऊपर जो एक हेड रहता है, ठीक है, पॉलिटिकल हेड, तो वो पॉलिटिकल हेड कौन रहता है, मेयर रहता है। तो अगर आपकी सिटी में मेयर है तो पेरेंट्स से पता करना, मुझे कमेंट सेक्शन में अपनी सिटी का नाम भी बताना और बताना कि आपके यहाँ मेयर कौन है। और जो छोटी सिटीज है तो वो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन नहीं होगी, वो क्या होती है, वो होती है म्युनिसिपल, अ, मतलब जैसे म्युनिसिपैलिटीज होती है, तो वहां पे मेयर नहीं होगा, वहां पे कौन होगा, वहां पे होगा म्युनिसिपल चेयरपर्सन, ठीक। तो आप आपके यहां का पता करना, क्योंकि ये सिटी टू सिटी वेरी करेगा, बड़ी सिटी है तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन होगा, क्लियर है। तो उस चीज का थोड़ा सा आप पेरेंट्स के साथ में डिस्कस करना, क्योंकि ये ऐसी चीजें हैं, आप इसको किताब में ढूंढोगे ना तो थ्योरी में बोरिंग लगेगा, लेकिन पेरेंट्स के साथ बैठ के डिस्कस करोगे ना कि अच्छा ऐसे हमारा ये वार्ड नंबर है, पार्षद ये है हमारे, हमारे यहाँ से, अ, पार्षद के बाद में ऐसा देखना कि हमारा मेयर कौन है, तो जब सारी चीजें आप क्लियर कर लोगे ना तो आपको एकदम एग्जैक्ट क्लियरिटी मिल जाएगी, ठीक। ये हुआ। तो अब देखो क्या होता है, while the councillors committee and the councillors decide on the issue, the commissioner and the administrative staff implement these. अब देखो यहां पे एक और चीज निकल के आ गई, क्या, commissioner and the administrative staff. तो ये वही चीज मैंने यहां पे लिख दी, commissioner and the administrative staff. तो अभी तक हमने क्या देख लिया कि जब शहर चलाने की आप बात करते हो तो वार्ड काउंसलर्स तो समझ में आ गया, जो इलेक्टेड लीडर्स होते हैं, जो डिसीजन लेंगे वार्ड लेवल पे भी और वार्ड लेवल के साथ साथ में सिटी लेवल पे भी। अब ये डिसीजन लेंगे, ठीक है, तो the councillors committee and the councillor decides ठीक है, ये क्या करते हैं, डिसाइड करते हैं कि क्या पॉलिसी बनना है, क्या प्लान बनना है, डिसाइड्स ऑन द इश्यूज, ठीक। But the commissioner and the administrative staff implement these. अब क्या होता है कि यहां पे आप देखोगे, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, एक बार फिर से एग्जांपल बताता हूं ये वाला, कि आप देखते हो तो प्राइम मिनिस्टर और जो दूसरे मिनिस्टर्स हैं वो सभी लोग क्या करते हैं, वो ये तय करते हैं कि क्या पॉलिसी बनना चाहिए। अब उस पॉलिसी को ऑन ग्राउंड, ऑन ग्राउंड क्या करना, लागू करवाना, ठीक है, कि ये ये चीजें होंगी, ये दिक्कतें होंगी, कौन देखेगा कि सही हो रहा काम नहीं हो रहा है। ये किसका काम होता है, ये काम होता है एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ का, मतलब जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं। यहां पे कौन आएगा, तो हमारी कहानी के हिसाब से अगर हम देखें तो यास्मीन खाला जो है, यास्मीन खाला एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ का पार्ट हो गई है, ठीक है। यास्मीन खाला एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ का पार्ट कैसे हो गई, क्योंकि वो एक गवर्नमेंट ऑफिसर थी ना, फिर रिटायर हो गई है। तो कमिश्नर क्या होता है, कमिश्नर पॉलिटिकल नहीं, वो एक तरह से एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होता है। और यहां पे आप जो वार्ड काउंसलर्स को देख रहे हो, ये कौन है, ये पॉलिटिकल हेड है, मतलब इन्हें चुन के लाया गया है, इन्हें इलेक्शन होता है, लोग चूज करते हैं। और, और कमिश्नर है, दूसरे एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ हैं, जैसे यास्मीन खाला के बारे में पढ़ा आपने, तो ये लोग क्या है, इन्हें कोई वोट देके नहीं चूज किया है, इन्होंने एग्जाम निकाले होंगे, सेलेक्ट हुए होंगे, ये अपॉइंट किए गए हैं, ठीक है। तो administrative staff are appointed, administrative staff को क्या किया जाता है, अपॉइंट किया जाता है। और काउंसलर्स आर इलेक्टेड, तो काउंसलर्स इलेक्शन में ऐसे वोट दो वोट दो करके वोट लेते हैं और इलेक्शन में जीतते हैं, तब वो काउंसलर बनते हैं, पार्षद बनते हैं। और एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ जो होता है तो उन्हें अपॉइंट करती है कौन, उन्हें अपॉइंट करती है गवर्नमेंट। आया ना समझ में? सिंपल सी चीज। अब इनका काम क्या होता है, तो काम आपको पता है कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ क्या करने वाला है, जो डिसीजन काउंसलर्स ने लिए हैं, काउंसलर्स की कमेटी ने जो तय किया कि हमें ये ये काम करवाना है शहर में, उन कामों को लागू करने का काम, उन सारे जॉब्स मतलब जो भी पॉलिसीज बनी है तो उन पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करने का काम किसका होता है, उन पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करने का काम होता है एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ का। आ गया समझ में? So this was all about. मैंने आपको एक कंसेप्चुअल क्लैरिटी दे दी कि किसका क्या काम होता है। अब आगे देखो चीजें, तो but the city is so large it must take a lot of people to look after it. Does the municipal corporation have a lot of workers? Asked Shankar curiously. ठीक है, अब शंकर भी क्या है, शंकर भी धीरे धीरे क्यूरियस होते जा रहा है। तो उसने क्या किया, उसने यास्मीन खाला से पूछा, कहानी चल रही है हमारी पैरेलल साथ साथ में, टॉपिक भी समझाते चल रहा हूं मैं आपको, कहानी भी समझाते चल रहा हूं। तो शंकर पूछता है कि अब सिटी तो इतनी बड़ी है, इतनी बड़ी सिटी में इतने सारे काम होते हैं, ठीक है, इतने सारे सड़क हैं, इतने सारे क्या है, मतलब जगह जगह आप देखते हैं कचरा होता है, वो उठाना, ये सारा काम करना, तो बहुत सारे लोग भी होंगे, ठीक है। तो क्या होता है, yes the work in city is divided into different departments. तो यास्मीन खाला क्या आंसर करती है कि शंकर तुम्हारा डाउट सही है एकदम, ठीक है, एक अच्छा क्वेश्चन पूछा शंकर ने कि इतनी बड़ी सिटी को कैसे संभालते होंगे। तो इतनी बड़ी सिटी को संभालने के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट्स बने हुए हैं, ठीक है। कैसे डिपार्टमेंट, तो the water department, water department का काम क्या होता है कि पानी से जुड़ी हुई सभी चीजों को संभालता है वाटर डिपार्टमेंट, कि शहर में पानी की व्यवस्था क्या हो, सुदृढ़ हो, एकदम मजबूत हो, ठीक। फिर क्या होता है, दी गार्बेज कलेक्शन डिपार्टमेंट, तो एक डिपार्टमेंट ये होगा कि शहर में साफ सफाई रहे, ठीक है, कचरा ना हो, रोड पे कचरा दिखेगा तो कैसा लगेगा सोचो। तो इस तरह से आप देखते हो ना, एक गाना बज, बजता है कहीं कहीं पे, हमारे यहाँ तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन वाले गाना बजाते हैं क्या कि गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, तो उस तरह से वो कचरा कलेक्ट करते हैं, ठीक है, कचरा कलेक्ट करते हैं घर घर जाके। तो इस तरह से गार्बेज कलेक्शन डिपार्टमेंट होते हैं। फिर क्या है, a department to look after gardens, gardens की देखभाल के लिए डिपार्टमेंट बनाया जाता है, ठीक। तो इस तरह से क्या है कि अब जितना भी काम है ये सारा काम आपने डिवाइड कर दिया। बहुत सारे लोग होते हैं, म्युनिसिपल वर्कर्स होते हैं। म्युनिसिपल वर्कर्स का काम क्या होता है, तो साफ सफाई रखने से लगा के पूरे ये सारे काम जो बताए, वाटर फैसिलिटीज को देखना, इलेक्ट्रिसिटी को देखना, ये सारे, इन सारी समस्याओं का समाधान वो लोग करते हैं, दिन रात काम करते हैं, ठीक है। अब जैसे ये पूछ लिया किसी बच्चे ने, फिर क्या पूछा कि where does the garbage that the municipal corporation collects go to, ठीक है। अब यास्मीन खाला ने समझा दिया था बच्चों को कि इस तरह से अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं। एक बच्चा क्या पूछता है कि ये जो कचरा निकलता तो कचरा आखिर जाता कहां है, ये भी जानने वाली बात है, कचरा जाता कहां है। तो अब इसके पीछे की एक कहानी है पूरी की पूरी, ठीक है, जो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। क्या यास्मीन खाला बताती है कि आज जो आप देख रहे हो कि आपकी स्ट्रीट साफ है, बच्चों से बोलती है आप क्रिकेट खेल पा रहे हो वहां पे, तो वो पहले से नहीं थी, पहले बड़ी दिक्कत थी। पहले क्या है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के लोग आते नहीं थे, साफ सफाई नहीं करते थे वो लोग, ठीक है। तो चारों तरफ क्या रहता था, कचरा रहता था, स्ट्रीट पे बच्चे खेल नहीं पाते थे, पेरेंट्स जाने नहीं देते थे बच्चे को बाहर, क्यों? क्योंकि स्मेल मतलब बहुत ज्यादा गंदा, और गंदे होने के बाद में क्या बीमार हो सकते थे बच्चे। तो इसके चलते क्या होता है, इसके चलते ये देखने को मिला हमें कि जो पूरी उनकी कॉलोनी, जो उनकी लोकेलिटी थी यास्मीन खाला की, वो बहुत गंदी रहती थी, लेकिन आज तो गंदी नहीं है, बच्चे सोचते हैं। तो उसके पीछे एक कहानी है कि किस तरह से लोगों ने प्रोटेस्ट किया। प्रोटेस्ट किया मतलब कि लोगों ने गवर्नमेंट के अगेंस्ट में जाके बोला, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो Urban Administration है उसके अगेंस्ट में जाके बोला कि आपको यहाँ पे साफ सफाई मेंटेन करना होगी। कैसे, क्या, वो सारा सब कुछ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। आई होप यहां तक कहानी समझ में आई है, चीजें आप जोड़ पाए हो, किस तरह से हमारा चैप्टर चल रहा है। तो अलग कहानी के साथ में ये सारा सब कुछ, नेक्स्ट वीडियो में भी आपको कहानी ही बताएंगे एक अच्छी सी। तो अब गंगूबाई की कहानी सुनेंगे हम, ठीक है। तो एक और चीज सुन लो क्या कि magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारी चीजें सिस्टमेटिक वे में एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिसे आप बहुत आसानी से क्या कर सकते हो, पढ़ समझ पढ़ सकते हो, समझ सकते हो। आपको क्या करना है, घर बैठे ये वीडियो लेक्चर्स देखना है, अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। आशा करता हूं आपको चीजें समझ में आ रही हैं। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे अ कम्युनिटी प्रोटेस्ट। इस टॉपिक को देखिए और समझिए अच्छी तरह से। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया कि किस तरह से Urban Administration चलता है। तो Urban Administration में वार्ड काउंसलर्स के बारे में हमने पढ़ा। वार्ड काउंसलर्स के बाद में मैंने आपको बताया कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ होता है जिसमें कमिश्नर हेड होते हैं, दूसरे गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं, वो मतलब पूरे शहर को संभालते हैं। शहर में क्या होना है इस चीज का डिसीजन कौन लेता है आपको पता है ना, वार्ड काउंसलर्स लेंगे। पूरी उनकी जो कमेटी बनेगी वो डिसीजन लेंगे कि कहां पार्क जाना है, कहां रोड बनना है, कहां नालियां साफ होना है, ये सारी चीजें। लेकिन उस डिसीजन को इंप्लीमेंट करने का काम, एग्जीक्यूट करने का काम, लागू करने का काम कौन करते हैं?
कमिश्नर और दूसरे एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ, ठीक है। अब मैंने आपको पिछले टॉपिक में लास्ट में बताया था कि बच्चे सवाल पूछ रहे थे और सवाल पूछते पूछते किसी ने पूछ लिया कचरे का क्या होता है। तो फिर अब यास्मीन खाला जो है तो बच्चों को क्या बताने वाली है, कचरे के पीछे की कहानी। जी हाँ, कचरे के पीछे की कहानी मतलब कि पहले उनकी स्ट्रीट्स साफ नहीं हुआ करती थी, लेकिन फिर क्या है, बाद में लोगों ने प्रोटेस्ट किया। तो अ कम्युनिटी प्रोटेस्ट में हम वही देखेंगे, ठीक है। तो यास्मीन खाला नरेट्स दी स्टोरी, यास्मीन खाला जो है तो पूरी स्टोरी नरेट करती है, क्या कि पहले जो उनकी स्ट्रीट्स जो थी ना, तो आ, उन उन स्ट्रीट्स की सिचुएशन को लेकर जो वहां की महिलाएं थी, यास्मीन खाला की उन बच्चों की जो कॉलोनी थी ना, उस कॉलोनी की जितनी भी महिलाएं, तो सारी महिलाएं पहले परेशान रहती थी। तो women were unhappy about the situation. क्या सिचुएशन? तो स्ट्रीट में कचरा फैला रहता था वहां पे पूरा, ठीक है, गार्बेज ऑन द स्ट्रीट्स, इस तरह से क्या है बड़ी समस्याएं होती थी, बदबू आ रही है वहां पे, साफ सफाई नहीं है तो बीमारी हो रही है लोगों को, ये सारी दिक्कतें रहेंगी। अब जब ये सारी दिक्कतें थी तो सारी महिलाएं परेशान थी और वो यास्मीन खाला के पास ही जाती है। सारी महिलाएं यास्मीन खाला के पास जाती है कि हम क्या करें बताओ, ठीक है। क्यों जाती है यास्मीन खाला के पास? यास्मीन खाला कोई सफाई करने वाली नहीं है, लेकिन वो म्युनिसिपल, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में क्या है, जॉब करती थी, तो सारी महिलाओं ने सोचा कि शायद ये कुछ आइडिया देंगी हमें, ठीक है। अब उन्हीं के बीच में क्या होता है, तो जब डिस्कस कर रहे होते हैं तो एक जो विमेन रहती है वो कौन रहती है, गंगूबाई। अब गंगूबाई की कहानी सुनो तो गंगूबाई ने क्या बोला कि कैसे होगा साफ ये मुझे पता है। कैसे पता है? तो गंगूबाई क्या सजेशन देती है सभी महिलाओं को? गंगूबाई कहती है कि हम चलते हैं, हमारा जो वार्ड काउंसिलर है, ठीक है, हमारा जो पार्षद है, उसके घर के सामने जाएंगे और प्रोटेस्ट करेंगे, ठीक है। तो सारी महिलाएं जो है, Gangubai and planning to protest, तो Gangubai along with other women have plan to protest in front of the house of ward councillor. जो वार्ड काउंसिलर था, उनका जो पार्षद था, तो उसके घर के सामने प्रोटेस्ट करने का इन्होंने तय किया। अब आप सोच रहे होंगे इस तरह से वार्ड काउंसिलर के घर के सामने प्रोटेस्ट करने से क्या मिल जाएगा, खुद वार्ड काउंसिलर आके थोड़ी ना कचरा उठा के ले जाएगा, लेकिन इससे इंपैक्ट पड़ेगा। क्या इंपैक्ट पड़ेगा देखो, तो जब क्या होता है, when a group of women gathered and went to the house of ward councillor and started protesting against him, ठीक है, उसके अगेंस्ट में क्यों प्रोटेस्ट किया? तो गंगूबाई ने बोला कि हमने जब इसे वोट देके चूज किया है कि वो हमारे पूरे जो वार्ड है उसकी रखवाली करेगा, मतलब देखरेख करेगा। रखवाली ऐसे नहीं डंडा लेके खड़े हो जाए रात में, रखवाली इन द सेंस कि वो देखरेख करेगा, देखेगा कि कोई दिक्कतें तो नहीं है वार्ड में। जब हमने इसे चूज किया है तो इस इंसान को काम करना चाहिए था, अब वो सफाई नहीं करवा रहा है, तो हम किसकी कॉलर पकड़ेंगे जाके, किसके सामने प्रोटेस्ट करेंगे, उसी इंसान के सामने, ठीक है। तो सारी महिलाएं जो है ग्रुप बना के जाती, घेराव कर लेती है वार्ड काउंसिलर के घर का, वहां पे प्रोटेस्ट चालू होता है, वहां पे वो चिल्लाना चालू करते हैं, ठीक है, जोर जोर से आवाज में क्या करना, नारे लगाना चालू करते हैं, स्लोगन्स लगाना चालू करते हैं। वाई, समझ रहे हो ना वाई क्यों? क्योंकि वो वार्ड काउंसिलर को जब बोलेंगे तो वार्ड काउंसिलर के ऊपर प्रेशर बनेगा, वार्ड काउंसिलर बोलेगा यार इन लोगों ने मुझे वोट दिया, मैं इनका काम नहीं करूंगा तो आगे मुझे वोट नहीं देंगे ये, ठीक है, हो सकता है अगले इलेक्शन में जीत के ना हो, जैसे मैंने आपको प्रीवियस चैप्टर्स में बताया था ना, क्या बताया था कि जो आज जीता है जरूरी नहीं कि वो अब जीवन भर के लिए जीत गया, आगे फिर इलेक्शन होंगे और उसे जीत के आना होगा। ठीक है, तो अगर जीतना है तो लोगों के बीच में उसे पॉपुलैरिटी बनाए रखनी होगी। तो वार्ड काउंसलर क्या बोलता है कि मैं तुम्हारी बात कहां तक पहुंचाऊंगा, मैं तुम्हारी बात कॉर्पोरेशन, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के ऑफिस तक पहुंचाऊंगा। लेकिन उसके लिए आप सभी को, जैसे मेरे घर पे घेराव किया है ना, वैसे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन पे चल दो, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन पे चल दो, तो हम वहां पे क्या करेंगे, बात बताएंगे कि कितनी दिक्कत जा रही है, कितना कचरा हमारे यहाँ फैला रहता है। वार्ड काउंसलर एक आइडिया और दे देता है उनको, क्या कि हम सैनिटेशन इंजीनियर को भी लेके चलेंगे। सैनिटेशन इंजीनियर मतलब जो साफ सफाई का ध्यान रखता है वो। तो सैनिटेशन इंजीनियर जब जाएगा और बताएगा कि हाँ इनकी स्ट्रीट पर सच में दिक्कत है, साफ सफाई नहीं हो रही है, दिक्कतें हैं, बीमारी होगी, स्मेल आती है, सब कुछ होगा, तो उससे क्या होगा, हमारी बात में थोड़ा सा दम आएगा कि सैनिटेशन इंजीनियर खुद बोल रहा है अब। ठीक है, तो ये सारी कहानी तय होती है एंड द स्टोरी कंटिन्यूज। फिर क्या होता है, तो फिर Gangubai along with other women, ठीक है, इनका जो पूरा ग्रुप बनता है, सभी लोग कहां जाते हैं, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में जाके वहां पे क्या करना स्टार्ट करते हैं, ये प्रोटेस्ट करना स्टार्ट करते हैं। अब जब प्रोटेस्ट करना स्टार्ट करते हैं तो किसके सामने प्रोटेस्ट कर रहे हैं अभी वो, अब म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में ऑफिसर कौन बैठा रहेगा, तो कमिश्नर। ठीक है, तो कमिश्नर जिसके ऊपर पूरी जिम्मेदारी रहती पूरे शहर को संभालने की, तो कमिश्नर के सामने प्रोटेस्ट करना चालू करते हैं। अब जब कमिश्नर के सामने प्रोटेस्ट करना चालू करते हैं तो कमिश्नर क्या करता है, कमिश्नर पहले तो बोल देता है कि मतलब ये पूरी परेशानी बताते हैं, कमिश्नर बोल देता है हमारे पास ट्रक्स नहीं है, साफ सफाई नहीं हो पाएगी। तो गंगूबाई स्मार्टली आंसर क्या करती कि हाँ जो अमीर लोगों की कॉलोनी है उनके लिए तो ट्रक्स है आपके पास, हमारी कॉलोनी के लिए तुम्हारे पास ट्रक नहीं है। ठीक है, तो अब वो चुप हो गया कमिश्नर, कमिश्नर कुछ बोल नहीं सकता था। ये सारी चीजें चल रही थी। उस बीच में क्या है कि अब अल्टीमेटली कमिश्नर को हारते हुए मानना पड़ा कि ठीक है मैं क्या करूंगा, मैं आपके यहां से कचरा साफ करवाने की व्यवस्था करवा देता हूं। गंगूबाई अल्टीमेटम देके आ जाती कमिश्नर को। क्या बोलती गंगूबाई कि दो दिन के अंदर अगर आपने हमारे यहां साफ सफाई करवाना चालू नहीं करी तो आज जो हम प्रोटेस्ट करने आए इससे और ज्यादा की तादाद में हम प्रोटेस्ट करने आएंगे, ज्यादा लोग आएंगे, ज्यादा विमेन आएंगी। ठीक है, इसी तरह से हम म्युनिसिपल ऑफिस को पूरा घेर लेंगे और फिर प्रोटेस्ट करेंगे। तो बच्चे खुश हो गए, बच्चों को लग रहा है कि हाँ सही जा रही है स्टोरी, एकदम विलन की धुलाई होने वाली है अब। ठीक है, तो क्या होता है बच्चे बोलते तो फिर तो दो दिन बाद सफाई हो गई होगी पूरे। तो यास्मीन खाला बोलती नहीं दो दिन बाद तो नहीं हुई है। क्यों नहीं हुई है, क्योंकि पहली बार तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने छोड़ दिया, बोलती है हाँ देखेंगे प्रोटेस्ट करेंगे जब। तो फिर बाद में और जाती महिलाएं और तेजी से क्या होता है प्रोटेस्ट होता है और लाउड नॉइस उठाना पड़ती है उन्हें। ठीक है, तो एक लाउड प्रोटेस्ट के बाद में फिर ये तय होता है कि हाँ भैया इनकी साफ सफाई करो नहीं तो ये लोग हमें जीने नहीं देंगे। तो फिर उस तरह से क्या होता है कि स्ट्रीट्स साफ होना चालू होती है। अब बच्चों को समझ में आया अच्छा इसी कारण से सभी लोग गंगूबाई की इतनी रिस्पेक्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि गंगूबाई ने कितना अच्छा काम किया है। गंगूबाई ने एक, आ, मतलब एक प्रोटेस्ट को लीड किया है, कम्युनिटी को लीड किया है। उन्होंने बोला है कि हम ये हमारे राइट्स हैं, डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हैं ना, कि गवर्नमेंट हमारा ध्यान रखे, हम टैक्स देते हैं, तो साफ सफाई होना भी जरूरी है। इस चीज की बात की गई यहाँ पे। आ गया समझ में? देखो कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग थी, सीधी सी थी, सिंपल से थी, कहानी यहाँ पे खत्म हो गई है। अब कुछ जो बॉक्स वाली डिटेल्स हैं कि आ, किस तरह से जो यास्मीन खाला है तो उनके रिटायर होने के बाद क्या चीजें बदल गई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में, या फिर आप देख रहे हो जो इतना सारा काम होता है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा तो उसके लिए पैसा कहां से आता है। तो ऐसे दो छोटे छोटे टॉपिक जो हैं जिन्हें हम आगे पढ़ लेंगे। बाकी चैप्टर की जो स्टोरी थी यास्मीन खाला वाली वो मैंने आपको पूरी तरह से अच्छे से कंप्लीटली समझा दी है, आप रिलेट कर पाए हो। लास्ट में बच्चे भी खुशी खुशी कहा जाते हैं, अब अपने अपने घर जाएंगे, ठीक है। बच्चे देखते हैं कि स्ट्रीट साफ रहती है, डस्टबिन है, तो अब क्या अवेयरनेस भी लोगों में आ गई है। जब बच्चे जा रहे होते हैं तो वो स्ट्रीट लाइट को देखते हैं एक बार, तो वो क्या ऑब्जर्व करते हैं कि स्ट्रीट में थोड़ा सा ज्यादा आज अंधेरा है। क्यों? क्योंकि स्ट्रीट लाइट तो बच्चों ने फोड़ चुके थे, ठीक है। तो आपने भी स्ट्रीट लाइट फोड़े होंगे कभी ना कभी अपने जीवन में, नहीं फोड़े हैं तो एक बार फोड़ना, नहीं मजाक कर रहा हूं, ठीक है। गवर्नमेंट की जो प्रॉपर्टी होती है तो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी की हमें क्या करना चाहिए, रिस्पेक्ट करना चाहिए, उसकी रक्षा करना चाहिए, क्योंकि वो हमारे ही पैसों से लगी है। हम टैक्स देते हैं, हमारे पेरेंट्स टैक्स देते हैं, और उस टैक्स के पैसे से क्या होता है, ये सारी व्यवस्थाएं बनाई जाती है। यही चीज मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि गवर्नमेंट जो इतना काम करवाती है ना, रोड बनाती है, पार्क बनाती है, सारी चीजें करती है, सफाई करवाती है, ट्रक्स चलते हैं गवर्नमेंट के कचरा लेने वाले, तो वो सारा सब कुछ कैसे हो पाता है, गवर्नमेंट के पास पैसा कहां से आता है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं। I hope you enjoyed this story, सारी चीजें आपको समझ में आई हैं। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Magnet Brains पे इसी तरह से आप क्लास फोर्थ से ट्वेल्थ तक अपनी सारी पढ़ाई कंप्लीट कर सकते हैं बिना किसी चिंता के वीडियो लेक्चर्स के थ्रू। आपको क्या करना है, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है magnet brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ में, जो ये है कि गवर्नमेंट को फंड कहां से मिलता है। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे how does the municipal corporation get its money. Municipal corporation को पैसा कहां से आता है। सवाल आपके मन में आया होगा कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को पैसे की जरूरत क्या है, ठीक है। Why does a municipal corporation need money, question is that. देखिए म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन क्योंकि बहुत सारे काम करता है। पिछले वीडियो तक मैंने आपको एक कहानी, एक इंसाइट दिया है कि जब हम Urban Administration की बात करते हैं कि शहरों में किस तरह से प्रशासन चलेगा, कैसे चीजें होंगी, तो वहां पे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में कौन है, तो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ है उनका, जिसमें कमिश्नर हेड होते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम देखते हैं तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की फंक्शनिंग में कहीं ना कहीं जो वार्ड काउंसिलर्स रहते हैं, जो इलेक्टेड लीडर्स रहते हैं, वो भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब ये सभी लोग क्या करते हैं, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को चलाएंगे, लेकिन अपने जेब से पैसा थोड़ी ना निकाल के देंगे, ये उल्टा ये तो सैलरी लेंगे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन से। तो यहां पे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के पास पैसा आना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के पास पैसा नहीं आएगा तो वो कैसे अपने काम कर पाएगा। काम मतलब क्या, देखिए तो municipal corporation provide basic services, and what are these basic services, क्या बेसिक सर्विसेज प्रोवाइड करता है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है तो बेसिक सर्विसेज में जैसे आप अगर देखेंगे यहाँ पे तो गार्बेज कलेक्शन एक बहुत बेसिक सर्विस हो गई। क्यों? क्योंकि हमने अभी पिछले वीडियो में देखा, अगर आप कचरा साफ नहीं करोगे, कचरा नहीं उठाओगे तो क्या होगा, चारों तरफ कचरा ही कचरा होगा, बदबू, बीमारी, बहुत सारी चीजें रहेगी। तो ये बेसिक सर्विसेज का पार्ट हो गया, जैसे क्या कचरा उठाना, clean water, drinking water facility available करवाना। तो आपने देखा होगा जहां पे पानी नहीं पहुंच पाता तो म्युनिसिपल टैंकर्स जाते हैं, ट्रैक्टर होता है, टैंकर होता है, ठीक है, उसमें पानी फिर दिया जाता है। साफ सफाई करवाना, जैसे सीवेज वगैरह साफ करवाना, ये सब कुछ। सिटी ब्यूटिफिकेशन का काम भी होता है, आप देखोगे पार्क है, गार्डनिंग हो रही है, ये सारी चीजें हो रही है, तो इसमें भी तो पैसा लगेगा ना। अब इसमें भी जब पैसा लगेगा, सैनिटेशन फैसिलिटीज वगैरह सारा सब कुछ अगर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन मेंटेन कर रहा है, ये सारी चीजें जैसे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन मेंटेन कर रहा है, इसमें पैसा लगना तय है। जैसे यहाँ पे क्या है, ये नगर निगम इंदौर, ठीक है, मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश कंट्री का सबसे ज्यादा क्लीनेस्ट सिटी के अवार्ड मिले हैं इंदौर को बहुत बार। तो ये जो काम हो रहा है, तो ये काम के लिए पैसा लगता है। आ गया समझ में? वही चीज मैंने बताई है कि municipal corporation provide basic services. सवाल ये है तो providing and running so many services requires a lot of money. अब जब ये सब काम करना है तो पैसा लगेगा। And municipal corporation collects fund in different ways. क्यों? क्योंकि ये अगर फैसिलिटीज प्रोवाइड करना है तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को अलग अलग तरह से क्या करना होगा, फंड्स को कलेक्ट करना होगा, फंड्स को कलेक्ट करना होगा इन डिफरेंट वेज, ताकि क्या हो, ताकि सारी चीजें मैनेज की जा सके। तो फंड कैसे कलेक्ट करता है, तो एक जो पहला और इंपॉर्टेंट चीज है जिसके through municipal corporation fund collect करता है वो होता है टैक्स, ठीक है। टैक्स क्या होता है, तो टैक्स क्या है, tax is a sum of money that people pay to the government for the services government provides. Government क्या सर्विस प्रोवाइड कर रही है आपको, पानी प्रोवाइड कर रही है, सेफ ड्रिंकिंग वाटर दे रही है, तो उसके बदले में गवर्नमेंट आपसे क्या लेगी, पैसा लेगी, ठीक है, यूजर चार्जेस लेगी टैक्स के रूप में। अब ऐसा नहीं कि आपसे एक करोड़ रुपए मांग लेगी गवर्नमेंट, ठीक है, मिनिमम चार्ज जो भी रहेगा तो मिनिमम चार्ज में आप आ, कुछ सौ रुपए, ठीक है, कुछ पांच सौ रुपए, इस तरह से क्या टैक्स लगाने वाली आपके ऊपर गवर्नमेंट वाटर टैक्स लगाएगी, ठीक है। तो गवर्नमेंट को वहां से पैसा कलेक्ट होगा और गवर्नमेंट उस पैसे को क्या करेगी, फिर आपको फैसिलिटीज प्रोवाइड करने में यूज करेगी। फिर अगली चीज क्या है, गवर्नमेंट को और भी जगह से पैसा मिल जाता है, जैसे स्टेट गवर्नमेंट पैसा दे देती है, म्युनिसिपल गवर्नमेंट कहाँ है, सिटी में है, वो तो हम Urban Administration पढ़ रहे हैं, तो स्टेट गवर्नमेंट पैसा देती है, सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा देती है, ताकि क्या हो, चीजों को चलाया जा सके, बेसिक फैसिलिटीज जो है, बेसिक सर्विसेज जो है, उन्हें लोगों तक पहुंचाया जा सके, ठीक है। तो अब गवर्नमेंट और भी तरह तरह के टैक्स लगाती है, जैसे प्रॉपर्टी टैक्स लगाती है। प्रॉपर्टी टैक्स क्या होता है कि हर इंसान की प्रॉपर्टी होती है, हर इंसान की प्रॉपर्टी मतलब उसका घर होता है, उसकी दुकान होती है, उसकी लैंड होती है। अब ये सारी जो प्रॉपर्टी होती है तो गवर्नमेंट प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगाती है। प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगा के क्या करती है गवर्नमेंट, जो पैसा मिलेगा उस पैसे को फिर यूज करती है अर्बन एरियाज के डेवलपमेंट में। जो फैसिलिटीज की हमने बात करी थी अभी, ये सारी फैसिलिटीज, तो इस तरह की फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड करती है, ठीक है, टैक्स लगा के। तो tax on water and other services, water and other services जैसे सैनिटेशन वगैरह जो है उनके ऊपर भी टैक्स लगाती है गवर्नमेंट, तो पैसे का एक सोर्स हो गया। Taxes on education and other amenities, तो एजुकेशन में कैसे, तो आप देखोगे क्या है कि गवर्नमेंट, मान लो गवर्नमेंट स्कूल्स वगैरह है तो वहां पे भी क्या लगता है गवर्नमेंट एक यूजर चार्ज लेती है, वो तो अलग चीज है, लेकिन उसके अलावा क्या है कि आप मान लो किसी प्रकार का कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट शहर में चला रहे हैं तो आपके ऊपर टैक्स जो लगता है प्रॉपर्टी टैक्स में आ जाता है, तरह तरह के टैक्स, तो गवर्नमेंट ऐसे टैक्स लगाती है। अब एक और चीज बताऊं इंटरेस्टिंग में, गवर्नमेंट इंटरटेनमेंट टैक्स के फॉर्म में आपसे पैसा वसूलती है। इंटरटेनमेंट टैक्स कैसे लगता है पता है? आप जब थिएटर में जाएंगे ना तो देखना आपके टिकट पे इंटरटेनमेंट टैक्स रहेगा, तो वो गवर्नमेंट को मिल जाता है। फिर फिर गवर्नमेंट क्या है, एडवर्टाइजमेंट के भी टैक्स ले लेती है। आपने देखा होगा कि म्युनिसिपल गवर्नमेंट क्या करती है, बड़े बड़े होर्डिंग लगवाते हैं, बड़े बड़े, आप देखोगे तो स्ट्रीट स्ट्रीट्स पे क्या है, रोड्स पे, रोड साइड पे आपको एक बड़ा सा होर्डिंग लगा हुआ दिखेगा जिसपे क्या है, जिसपे किसी भी प्रोडक्ट का, मान लो विराट कोहली का एडवर्टाइजमेंट हो रहा है प्यूमा का, ठीक है, मतलब प्यूमा का एडवर्टाइजमेंट विराट कोहली कर रहे हैं। तो इस तरह से क्या होता है कि गवर्नमेंट वो सारे टैक्सेस भी कलेक्ट करती है। ये तरह तरह की जो टैक्स है ना, इन टैक्स की मदद से गवर्नमेंट क्या करती है, इन टैक्स की मदद से गवर्नमेंट फंड इकट्ठा करती है। उस फंड से फिर गवर्नमेंट शहर को चलाती है, देश को चलाती है, ठीक है, मतलब देश के अंदर शहर है, जब सारे शहर चलेंगे, जब सारे शहर डेवलप होंगे तो देश अपने आप डेवलप हो जाएगा। आगे ना समझ में? तो how does the municipal corporation get its money? तो here are the ways through which municipal corporation get its money, get the fund to operate successfully in the cities. Clear है? कंसेप्ट क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए, चीजें समझ में आना चाहिए। देखो बच्चों, आज से आप पढ़ते जाओगे, छोटी क्लास से अभी सिक्स्थ में आप अभी से समझते जाओगे तो आपकी फाउंडेशन क्या है, एकदम ठोस मजबूत बनेगी। और उस फाउंडेशन के ऊपर फिर आपको दस मंजिल बनाना है, बीस मंजिल बनाना है आपको, ठीक है, गगनचुंबी इमारत बनाना है, सब बना सकते हो, लेकिन आपको बेसिक्स पता होना चाहिए। तो ये चीजें ध्यान में रखना है और इनको फिर अब क्या करना है कि आप आपकी डेली लाइफ में रिलेट करते चलना। क्लियर? अब देखो क्या है, while rich people account for the property tax, a much wider population pays more general taxes. Rich people account for the property tax. अब रिच पीपल के पास ही प्रॉपर्टी होगी, चार चार आठ आठ दस दस घर हैं जिनके पास में, तो उनके ऊपर प्रॉपर्टी टैक्स लगता है। तो गवर्नमेंट को रिच पीपल से क्या मिल जाता है, पैसा एक्सट्रैक्ट करने का मौका मिल जाता है, मतलब टैक्स लगा देती है। फिर क्या है, taxes, a much wider population pays more general taxes. और पॉपुलेशन का एक एक हिस्सा जो होता है वो जनरल टैक्स पे करता है। जनरल टैक्स मतलब क्या है, जनरल टैक्स में जैसे आप देखते हो ये वाटर टैक्स वगैरह हो गए, जो यूजर चार्जेस होते हैं, ठीक है, आप किसी चीज को यूज कर रहे हो तो ट्रांसपोर्टेशन, तो वो सारी फैसिलिटीज गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड की जाती है। मैंने आपको बहुत ही ल्यूसिड, बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में समझा दिया है। I hope चीजें समझ में आई हैं। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. और एक और इंपॉर्टेंट चीज लास्ट में क्या कि magnet brains पे जैसे आप क्लास सिक्स में पढ़ रहे हैं अभी, seventh eight nine tenth eleven twelfth पूरी पढ़ाई निश्चिंत होकर कर सकते हो, ठीक है। क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ बहुत इजीली इसी तरह से वीडियो लेक्चर फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप घर बैठे आराम से देख सकते हो, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। आपको क्या करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी magnet brains के बारे में बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what has changed since Khala retired. ये जो बॉक्स में डिटेल्स दिए हैं, ये बॉक्स की डिटेल्स मैं आपको इसलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि आपका चैप्टर की जो स्टोरी वाला पार्ट था वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। बाकी जो बॉक्स में डिटेल्स दिए तो ये डिटेल्स आपको एक इंसाइट देती है कि हाँ किस तरह से रूरल एडमिनिस्ट्रेशन चलता है, क्या-क्या चीजें होती है रूरल एडमिनिस्ट्रेशन में, वो सारी चीजें मैं आपको बॉक्स में दिए हुए कंटेंट के थ्रू बता रहा हूं। देखिए यहाँ पे क्या है, यास्मीन खाला के बारे में हमने पढ़ा था। क्या पढ़ा था कि Yasmin Khala was a retired officer from municipal corporation, मतलब उन्होंने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में काम किया हुआ था। अब जब उन्होंने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में काम किया हुआ था तो उन्हें पता था कि अंदर क्या होता है, किस तरह से चीजें चलती है। ठीक है, वो अकाउंट्स डिपार्टमेंट में थी, लेकिन उन्हें एक ओवरऑल, अ, कह सकते हैं आइडिया था पूरे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कैसे काम करता है, क्या प्रैक्टिकलिटीज हैं, ठीक है, क्या प्रॉब्लम्स हैं, किस तरह से क्या चीजें सही है, क्या चीजें गलत है, वो सब कुछ पता रहता था उन्हें। ठीक है, तो क्या होता है, uh, what Yasmin Khala did not mention to the children was that in recent times, in order to save money, the commissioners of several municipalities across the country had hired contractors to collect and process garbage. ठीक है, ये एक इशू है जो कहीं भी स्टोरी में बच्चे थे शायद इस कारण से जिक्र नहीं किया यास्मीन खाला ने, लेकिन आपको बॉक्स में एक ये डिटेल मिलती है क्या कि ओवर द रिसेंट टाइम क्या हो रहा है, यहां देखने को मिल रहा है कि जितने भी कमिश्नर्स थे, ठीक है, of several municipalities and municipal corporations, तो जो कमिश्नर हुआ करते थे उन लोगों ने क्या करना स्टार्ट कर दिया था, उन्होंने एक नया सिस्टम ले आए थे, क्या कि across the country had hired private contractors. Private contractors मतलब क्या है, मान लो आ, मैं कमिश्नर हूं, मुझे शहर की साफ सफाई रखवाना है, तो मैं क्या कर रहा हूं, किसी एक इंडिविजुअल ने बोल दिया कि हमारे पास दस लोग हैं, ये दस लोग साफ सफाई कर लेंगे शहर की इस कॉलोनी की। वो प्राइवेट इंडिविजुअल है, बोल रहा है कि आप हमें पैसे दे दो, गवर्नमेंट से क्या कह रहा है कि आप हमें पैसे दे दो, हम साफ सफाई कर देंगे। तो क्या होने लगा था कि बहुत सारे कमिश्नर्स, आज भी ऐसा हो रहा है क्या कि several commissioners, commissioners of several municipalities have hired private contractors to collect and process garbages. ठीक है, क्या होता है कि प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को बोल देते हैं कि आप साफ सफाई करो, आप ये पैसे ले लो, कॉन्ट्रैक्ट हो गया इस तरह से दोनों के बीच में। अब ये जो सिस्टम है पूरा, तो इसे कहा जाने लगा sub contracting system. Sub contracting system क्या होता है समझ लो बच्चों जरा। सब कॉन्ट्रैक्टिंग सिस्टम मतलब ये होता है, this means that the work that was earlier being done by government workers is now being done by a private company. जो काम पहले किसके द्वारा किया जाता था, गवर्नमेंट के द्वारा। अब जैसे आप देखोगे पहले साफ सफाई के लिए म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, नगर निगम के सरकारी कर्मचारी हुआ करते थे, जो क्या करते थे, साफ सफाई करते थे। लेकिन अब वही काम कौन कर रहा है, अब वही काम हम क्या देख रहे हैं कि प्राइवेट कंपनी को दे दिया है, बोल दिया कि आप लाओ आपके लड़कों को, ठीक है, आपके वर्कर्स को, उनसे साफ करवाओ आप, सारी चीजें वैसे चलेगी, हमें कुछ लेना देना नहीं है। तो this means that the work that was earlier being done by government workers is now being done by a private company. अब प्राइवेट कंपनी के द्वारा वो काम किया जा रहा है।
आगे समझ में यहां तक आपको चीजें समझना थी। ये मैंने आपको बताया कि सब कॉन्ट्रैक्टिंग सिस्टम क्या होता है, और खाला ने यही चीज बच्चों को नहीं बताई थी, लेकिन अब बॉक्स में दिए तो हमने उसे पढ़ लिया, ठीक है। अब आगे देखो अगर क्या है, तो इस टॉपिक में अगर हम डिस्कस करते हैं तो what is the disadvantage of sub contracting system. आप बोल सकते हो कि ये तो अच्छी सिस्टम है कि आपने प्राइवेट इंडिविजुअल्स को दे दिया और अच्छे से काम करके दे देंगे शायद वो, लेकिन इसमें डिसएडवांटेजेस है क्या कि जब गवर्नमेंट के लोग काम करते थे तो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी कि गवर्नमेंट उन सफाई कर्मचारियों का ध्यान रखें, ठीक है। सफाई कर्मचारी जिस तरह से शहर का ध्यान रख रहे हैं, तो ये हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम भी उनका क्या रखें, ध्यान रखें, ठीक है। तो, uh, these contract workers get paid less than their jobs and are temporary. अब जब प्राइवेट एजेंसीज को, प्राइवेट कंपनीज को इस तरह से कॉन्ट्रैक्ट दे दिया कि आप साफ सफाई करवाओ, तो उसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज किसके ऊपर होता था पता है? वर्कर्स के ऊपर होता था। तो these contract workers, अब ये कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स को क्या दिया जाता था? पैसा कम दिया जाता था। अब कोई गवर्नमेंट वर्कर होता था तो गवर्नमेंट उसका सारा ध्यान रखती थी, ठीक है, दूसरे अलाउंसेस वगैरह, सैलरी के अलावा सारी चीजें मिलती थी। लेकिन जब क्या होगा, ये प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स के द्वारा काम करवाया जाएगा, तो these contract workers get paid less, उन्हें पैसा कम मिल रहा है, and their jobs are permanent, ठीक है। उनकी जॉब्स क्या होती है? परमानेंट, सॉरी टेम्परेरी होती है, सॉरी, ठीक है। तो उनकी जॉब्स क्या होती है? टेम्परेरी होती है, उन्हें परमानेंट जॉब नहीं मिलती। लेकिन गवर्नमेंट में अगर कोई रहता है तो उसे परमानेंट जॉब मिलती है, इन्हें कभी भी जॉब पे से निकाला जा सकता है क्योंकि तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट तोड़ा, काम खत्म, उस तरह से। तो टेम्परेरी जॉब्स और कम पैसे मिल रहे हैं। दूसरा डिसएडवांटेज क्या है कि collecting garbage is also quite a dangerous job, ठीक है। क्या होता है कि गार्बेज कलेक्ट करना ऐसा नहीं कि बस बच्चों का खेले उठा लिया उठा लिया, एक खतरनाक काम है ये। कैसे खतरनाक काम है? क्योंकि आप जब आप कचरा कलेक्ट करते हैं तो कचरा कलेक्ट करने वाले जो लोग आते हैं, ठीक है, ये सफाई कर्मचारी जो आते हैं, तो इन लोगों को कितनी ही कह सकते हैं फाउल स्मेल जो रहती है, कितना सारा सड़ा गला हुआ कचरा रहता है कि उस, उसकी जो फ्यूम्स रहती है वो सब इनटेक होती है, ठीक है, इनहेल करना पड़ती है चाहते हुए भी ना चाहते हुए भी। फिर क्या होता है उससे तो हेल्थ रिलेटेड डिसीजेस होने के चांसेस रहते हैं, ठीक। तो वही चीज बताई गई है। तो collecting garbage is also quite a dangerous job and often these contract workers do not have any access to safety measures, ठीक है। अब क्या होता है, इनके पास कोई मतलब प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स हैं तो सेफ्टी मेजर्स पे उतना ध्यान नहीं दिया जाता, इनको प्रॉपर ग्लव्स नहीं दिए जाते, मास्क नहीं दिया जाता है, जिसके चलते क्या है कि possibilities are there that their health may suffer a lot, ठीक है। उनकी हेल्थ कंडीशन जो है वो आ, उनकी हेल्थ कंडीशंस के ऊपर कहीं ना कहीं एक नेगेटिव इंपैक्ट हो सकता है, ठीक है। ये मैंने आपको समझाया कि what has changed since Khala retired. तो खाला के रिटायर होने के बाद में क्या चीजें बदली है, कैसा बदलाव आया है, तो ये बदलाव आया है, ठीक है। No care, no care is taken if they are injured while working. अगर मान लो आप काम करते करते जैसे कुछ हादसा हो जाता है वर्कर्स के साथ में, ठीक है, वर्कर्स के साथ में हादसा हो जाता है तो वर्कर को कोई केयर भी नहीं की जाती है। क्यों? क्योंकि वो तो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स के थ्रू आए हैं, तो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स ने बोल दिया कि भैया तुम्हारी गलती थी, हादसा हो गया। लेकिन वही चीज अगर गवर्नमेंट के रहते लोग तो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती, गवर्नमेंट उनका ध्यान रखती है। लेकिन इस केस में वैसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो अब आपको यहाँ पे एक इंसाइट मिल गई कि जो हमने यहाँ पे क्या देखा, सब कॉन्ट्रैक्टिंग सिस्टम जो है वो क्या होता है, सब कॉन्ट्रैक्टिंग सिस्टम के डिसएडवांटेजेस क्या है, वो भी समझ में आना चाहिए आपको, ठीक है। तो छोटा सा क्रिस्प टॉपिक था, ल्यूसिड वे में मैंने समझा दिया आपको। और इसी के साथ क्या होता है, हमारे जितने भी टॉपिक्स थे चैप्टर के, सारे टॉपिक्स क्या होते हैं, कंप्लीट होते हैं। मतलब हमारा चैप्टर क्या होता है, कंप्लीट होता है। तो चैप्टर कंप्लीट हो गया। देखो छोटा सा चैप्टर था, चार वीडियो लेक्चर में हमने चैप्टर को कंप्लीट कर लिया है, पूरी स्टोरी भी और दोनों बॉक्स की डिटेल्स भी। एंजॉय करो आप भी, ठीक है। चैप्टर कंप्लीट हुआ है। अब क्या है, नेक्स्ट वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, एनसीईआरटी सोल्यूशन डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि चैप्टर अभी हमारा कहां कंप्लीट हुआ है, थ्योरी पार्ट पे। थ्योरी हमने पूरी पढ़ ली है, जो कुछ क्वेश्चंस हैं आपके एनसीईआरटी बुक में उन्हें हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे और उसी के साथ हमारा चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। फाइन, किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Magnet Brains पे आप क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ सिस्टमैटिक वे में इसी तरह के वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेल करवा सकते हैं, ठीक है, पढ़ सकते हैं, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। और सबसे मजेदार बात क्या है कि सारे video lectures free of cost available हैं। आपको क्या करना है, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताना है magnet brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एनसीईआरटी सोल्यूशन के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम एनसीईआरटी सोल्यूशन डिस्कस करने वाले हैं। किस चैप्टर के, तो जिस चैप्टर को थ्योरी पार्ट पे पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं, क्लास सिक्स Civics का चैप्टर, चैप्टर है Urban Administration. इस चैप्टर को हमने सभी फ्रंट पे, मतलब जितने भी टॉपिक्स थे, पॉसिबल टॉपिक्स थे, सारे टॉपिक्स को मैंने आपको समझा चुका हूं। पिछले वीडियो तक हमारा चैप्टर जो है वो थ्योरी पार्ट पे कंप्लीट हो चुका है। बचा क्या है, क्वेश्चन आंसर बचे हैं, एनसीईआरटी क्वेश्चंस के सोल्यूशन बचे हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको वो सोल्यूशन बताने वाला हूं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, देखो ज्यादा क्वेश्चन भी नहीं है, पांच क्वेश्चन है बस। पांचों क्वेश्चन को जल्दी से डिस्कस करेंगे और उनके आंसर्स मैं आपको बताऊंगा क्या आंसर होने वाले हैं। आपको खुद से आंसर लिखने की प्रैक्टिस करना चाहिए आपको, क्योंकि चैप्टर इतनी अच्छे से इसीलिए समझाया जाता है ताकि आप आंसर खुद से लिख सको। जो लोग लिख रहे हैं वेल एंड गुड, जो नहीं लिख रहे हैं वो आगे से कोशिश करेंगे, ठीक है। तो मैं आपकी मदद तो कर रहा हूं, लेकिन आप अपने पैरों पे खड़े हो जाओगे तो वो ज्यादा अच्छा लगेगा। फाइन, देखिए क्या है, तो why did the children go to Yasmin Khala's house? Yasmin खाला के घर क्यों जाते हैं बच्चे, बताओ जरा। तो the children, the children went to Yasmin Khala's house to know about whom to pay the amount, ठीक है, यहाँ पे टू गायब हो गया, whom to pay, whom to pay the amount for the street light damaged by them, ठीक है। बच्चों ने क्या करा था, क्रिकेट खेल रहे थे, तो रेहाना ने क्या एक बाउंसर बॉल को ऐसा शॉट मारा कि वो स्ट्रीट लाइट में जाके लगी थी, ध्यान है कहानी पूरी? तो स्ट्रीट लाइट फोड़ दी थी उन्होंने। तो बच्चे यास्मीन खाला क्या इसीलिए जाते हैं क्योंकि बच्चों को कंफ्यूजन था कि हमने निर्मला मौसी की खिड़की का कांच फोड़ा था तो, तो उन्हें पैसे दे दिए थे, अब ये स्ट्रीट लाइट का ऑनर कौन है? तो हम पूछने जा रहे हैं कि हम that whom to pay the amount for the damage caused by them, ठीक है, उन्होंने जो डैमेज किया स्ट्रीट लाइट का तो उसके बदले में पैसा वो किसको दे, इसलिए गए थे यास्मीन खाला के घर पे, ठीक है, कबाब खाने नहीं गए थे, ध्यान रखना इस चीज को। आगे क्या है? आगे है list four ways in which the work of municipal corporation affects the life of a city dweller, ठीक है, जो एक शहर में रह रहा है इंसान उसकी लाइफ को किस तरह से म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का जो काम होता है वो इफेक्ट करता है, मतलब पॉजिटिवली नेगेटिवली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है वो एक सिटी में रहने वाले इंसान की लाइफ में क्या रोल प्ले करती है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। तो आपने देखा होगा कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो काम कर रही है या नहीं कर रही है उस चीज का आपकी लाइफ पे डायरेक्ट इफेक्ट पड़ता है जो लोग शहर में रहते हैं। कैसे? तो यहां पे वही दिया गया, the four ways in which municipal the four ways in which the work of municipal corporation affect the life of city dwellers are following. क्या है वो चार तरीके? Supply of electricity, traffic control, garbage collection and disposal, school, hospital and sanitation facilities, ठीक है, ये चार पॉइंट हो गए। तो क्या होता है कि जब इलेक्ट्रिसिटी प्रॉपर वे में सप्लाई होगी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा तो वो आपकी लाइफ को कहीं ना कहीं पॉजिटिवली नेगेटिवली अफेक्ट करने वाला है। फिर क्या है? ट्रैफिक कंट्रोल। तो ट्रैफिक कंट्रोल में क्या आ जाएगा कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है अगर रोबस्ट मैकेनिज्म नहीं लगाएगी, ट्रैफिक कंट्रोल नहीं करेगी तो वो भी प्रॉब्लम आए, ठीक है, ट्रैफिक रहेगा, गाड़ियां एक दूसरे की टक्कर हो जाएगी, लड़ते रह जाएंगे लोग, हम निकल ही नहीं पाएंगे, स्कूल के लिए लेट हो जाएंगे, ठीक। फिर क्या है? Garbage collection and disposal. Garbage collection and disposal, what comes under this? So we have seen at various instances, ठीक है, पीछे हमने चैप्टर में पढ़ा कि गार्बेज कलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट काम है, वो नहीं होगा तो शहर में बीमारी, बदबू, ये सारी समस्या होने वाली है। तो गार्बेज कलेक्शन भी किसका काम होता है? म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का, म्युनिसिपैलिटी का। अब क्या है अगला? तो school, hospital and sanitation facilities. तो जैसे आप देखते हैं पब्लिक टॉयलेट्स, हॉस्पिटल्स, स्कूल्स, ये सारी चीजों को मेंटेन करना, डेवलप करना, ठीक है, इफेक्टिवली चलाना, ये भी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का काम होता है। तो इस सेंस में म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है वो क्या करती है, हमारी लाइफ को बहुत ज्यादा, एक सिटी ड्वेलर की लाइफ में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? छोटा सा क्वेश्चन, ठीक है, तो नुक्सा क्या है question? Who is municipal councillor? Municipal councillor कौन होता है? तो elected representative of a ward is the municipal councillor. जो इलेक्टेड, हमने क्या बताया था आपको, शहर है, ठीक है, एक मिनट रुक जाओ, ये शहर है तो शहर में क्या है, अलग अलग वार्ड बना दोगे आप। अब वार्ड में, हर वार्ड में इलेक्शन होगा, हर वार्ड में इलेक्शन होने के बाद में एक नेता जो है वहां का वो चुन के आया जाएगा। तो जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होता है, कहां का elected representative of a ward Is the municipal councillor, और इसे म्युनिसिपल काउंसलर कहा जाता है। हिंदी में क्या कहते हैं हम? पार्षद कहते हैं, ठीक है। अब पार्षद जो होता है तो पार्षद, फिर सारे पार्षद मिलके क्या करते हैं, वो शहर चलाते हैं, ठीक। म्युनिसिपल, अ, काउंसलर, काउंसलर्स कमेटी बनाते हैं वो लोग और फिर शहर चलाते हैं। तो who is municipal councillor, clear हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन है what did Gangabai do and why. शायद मैंने आपको एक्सप्लेनेशन में गंगूबाई कर दिया था, तो नाम में क्या है, rose is a rose is a rose, ठीक है। तो अब उस चीज को ध्यान रखना क्या कि what is Gangabai, uh, what did Gangabai do and why. Gangabai क्या करती है और क्यों करती है। तो Gangabai collected a large number of women and went to the municipal commissioner along with ward councillor to protest against garbage dumped all over the street. तो अब आपको मैंने पूरी कहानी बताई थी, अ कम्युनिटी प्रोटेस्ट वाला जो हमने वीडियो लेक्चर डिस्कस किया था ना इस चैप्टर का, तो उसमें पूरी कहानी मैं अच्छी तरह से समझा चुका था कि इनकी सोसाइटी में जो बच्चे थे, ठीक है, रेहाना, अ, और जितने भी बच्चे थे सारे, नाम भूल गया मैं तो उनका, माला वगैरह, तो वो सारे बच्चों की कॉलोनी में हमने क्या देखा था, कचरा फैलता था पहले, बच्चों को तो पता ही नहीं था। तो, आ, जो यास्मीन खाला थी तो उन्होंने कहानी बताई थी ना, तो गंगाबाई क्या करती है, वो सारी विमेन को कलेक्ट करती है एक साथ, पहले किसके यहाँ जाती है, वार्ड काउंसलर, वार्ड काउंसलर के सामने प्रोटेस्ट करती है, फिर वार्ड काउंसलर को भी अपने साथ ले लेती है अपनी टीम में, फिर वो जाते हैं म्युनिसिपल कमिश्नर के यहाँ और प्रोटेस्ट करते हैं किस चीज के लिए, against the garbage dumped all over the street. तो पूरी स्ट्रीट पे, पूरी, अ, सड़कों पे जो कचरा था उसके अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करने के लिए गए थे वो, ठीक है। तो ये भी समझ में आ गया हमें, what did the Gangabai do and why. अब नेक्स्ट क्या है, लास्ट क्वेश्चन देखो, ये है लास्ट क्वेश्चन क्या है, how does, how does the municipal corporation earn the money to do its work. हमने देखा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कितना ज्यादा काम करता है, ठीक है, इतना सारा काम शहर में करना है, पैसा कहां से आता है, बिना पैसे के तो काम होगा नहीं, तो पैसा कहां से आता है वही पूछा है आपसे क्वेश्चन में। आंसर क्या लिखेंगे आप, the municipal corporation earns the money to do its work by collecting, by collecting several type of taxes. Municipal corporation जो है तो वो अपना काम कैसे करता है, by collecting several type of taxes. उसमें क्या क्या जाता है, तो जैसे property tax, taxes on entertainment और ऑक्ट्रॉय। तो प्रॉपर्टी टैक्स मैंने आपको बताया था कि किसी की प्रॉपर्टी है तो प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगा देना, ठीक है, कि आपकी इतनी प्रॉपर्टी तो आपको इतना टैक्स देना पड़ेगा, तो उससे पैसा जाएगा किसके पास, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के पास में। टैक्सेस ऑफ एंटरटेनमेंट, तो ऑन कर दो इसको। टैक्सेस ऑन एंटरटेनमेंट तो मैंने बताया, जैसे आप थिएटर में जा रहे हैं तो आपकी मूवी टिकट के ऊपर टैक्स लगता है एक, वो कहां जाता है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन या फिर आपकी जो म्युनिसिपैलिटी है उसके जेब में जाता है। अब ये ऑक्ट्रॉय एक नया शब्द आया है यहाँ पे, चैप्टर में नहीं पढ़ा, मैं बताता हूँ। ऑक्ट्रॉय को क्या कहते हैं पता है, चुंगी टैक्स। चुंगी टैक्स क्या होता है कि आपका जो सिटी है, आपके सिटी में अगर किसी प्रकार का सामान आ रहा है तो उस पर टैक्स लगाया जा रहा है ये, ठीक है। तो ये क्या होता है, कुछ टूल्स होते हैं, लेकिन अब जीएसटी के आने के बाद से चीजें बहुत बदल गई है, ठीक। हायर क्लासेस में जैसे आप और फाइनेंस, टैक्स वगैरह इन चीजों को पढ़ोगे ना तो और जानने को मिलेगा। अभी मैंने थोड़ा सा हिंट दे दिया आपको, क्लियर है। तो इसी के साथ हमारा चैप्टर जो है वो क्या होता है, कंप्लीट होता है। पांच ही क्वेश्चन थे बस, मजेदार, ज्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे इसमें से। तो इसी के साथ हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ है। I hope you enjoyed it. तो अभी अगर हम देखें तो हमारा जो Urban administration था वो भी कंप्लीट हो गया। ये जो यूनिट थी एडमिनिस्ट्रेशन वाली, तो उसमें आपने रूरल एरिया के बारे में जाना, अर्बन एरिया के बारे में जाना, कैसे वहां पे क्या एडमिनिस्ट्रेशन चलता है, इस चीज को समझा और जाना, ठीक है। तो फ्रूटफुल रहा, प्रोडक्टिव रहा, हमें बहुत कुछ नया जानने को मिला, सीखने को मिला इस चैप्टर से। मैं आशा करता हूं कि आपका नॉलेज बढ़ा है। कैसा लगा है चैप्टर बताइएगा कमेंट सेक्शन में जरूर, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से क्या है, सारे वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में सारे सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स सब कुछ अवेलेबल है। सबसे मजेदार बात क्या है कि सारे वीडियो लेक्चर्स जो है, जो आप यूट्यूब पे देख रहे हैं या वेबसाइट पे देख रहे हैं, ये सारे video lectures free of cost available है। आपको क्या करना है, आपको घर बैठे निश्चिंत होकर अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताना है magnet brains के बारे में। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.